हेलो दोस्तों, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बहुत कम तेल में सूजी से बहुत ही बढ़िया टेस्टी नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। इस नाश्ते को आप सिर्फ एक चम्मच तेल से बना सकते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए किसी भी तरह के मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे सुबह शाम नाश्ते में बना के खा सकते हैं। तो चलिए आज का मज़ेदार नाश्ता बनाना हम शुरू करते हैं। मैंने यहाँ एक टमाटर को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और इसे हम डाल देंगे जार के अंदर और साथ में हम डालेंगे सूजी। सूजी यहाँ मैंने एक कप ली है। इस नाश्ते को बनाने के लिए आप सूजी कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर आपके पास में सूजी नहीं है तो आप रवा भी यूज़ कर सकते हैं। इस नाश्ते को हेल्दी बनाने के लिए हम यहाँ ओट्स डालेंगे। ओट्स यहाँ मैंने आधा कप लिया है और अब हम डालेंगे आधा कप दही। यहाँ पर मैंने फ्रेश दही का यूज़ किया है। और अब हम जार के अंदर डालेंगे हरी मिर्च और अदरक के कुछ टुकड़े। और अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो हरी मिर्च की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं। नाश्ते को चटपटा बनाने के लिए हम डालेंगे नींबू का रस एक चम्मच। आप चाहे तो नींबू के रस की जगह अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और साथ में डालेंगे पानी। पानी यहाँ मैं एक कप डाल रही हूँ। तो चलिए अब हम इसे मिक्सर में पीस लेते हैं और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। एक बात ध्यान रखना है कि एक कप सूजी के साथ में आधा कप दही और आधा कप ओट्स लेंगे और एक कप पानी डालेंगे। और ये देखिए हमारा पेस्ट बनके तैयार हो गया है, तो इसे हम बाउल के अंदर निकाल लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, ढककर 10 मिनट के लिए रख देंगे। इससे क्या होगा ना, सूजी हमारी अच्छे से फूल जाएगी। तो चलिए हम आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। आज का जो नाश्ता है ना, हम इस पतीले में बनाकर तैयार करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, पतीले में अच्छे से तेल लगा लेंगे। आप इस नाश्ते को बड़ी सी प्लेट में भी बना सकते हैं या तो फिर इस तरह से कटोरी में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो बस हमें करना क्या है, कढ़ाई गैस के ऊपर रखेंगे और एक गिलास पानी डालकर हम इसे ढककर पानी को गर्म होने देंगे। तो यहाँ पर पानी गर्म हो रहा है, तब तक हम आगे की तैयारी शुरू करते हैं। सूजी को भी 10 मिनट हो चुके हैं, तो अब हम इसमें डालेंगे नमक। यहाँ मैंने नमक आधा चम्मच डाला है, आप अपने स्वाद अनुसार नमक डाल दें। और अब हम इसमें डालेंगे इनो। इनो यहाँ मैं एक चम्मच डाल रही हूँ। आप यहाँ पर इनो की जगह बेकिंग सोडे का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से हमें मिला लेना है। नाश्ते का घोल बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, घोल को हम डाल देंगे पतीले के अंदर। एक बात का ध्यान रखना है कि पतीला हमें पूरा नहीं भरना है, आधा ही हम इसे बैटर से भरेंगे। और ये जो बचा हुआ बैटर है ना, इसे हम डाल देंगे कटोरी के अंदर। तो चलिए हम नाश्ते को स्टीम कर लेते हैं। यहाँ पर कढ़ाई का पानी गर्म हो गया है, तो अब हम क्या करेंगे, पतीले को रख देंगे कढ़ाई के अंदर।
और इसे ढककर हम 10 मिनट तक पकाएँगे। यहाँ पर हमारे नाश्ते को 10 मिनट हो चुके हैं तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और चलिए हम इसे चेक कर लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं चाकू क्लीन निकला है तो इसका मतलब ये है कि हमारा नाश्ता अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, नाश्ते को पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। तो चलिए इसे हम डीमोल्ड कर लेते हैं। तो ये देखिए चाकू की हेल्प से इस तरह से हम किनारे निकाल लेंगे और बस इसे हम इस तरह से पलट देंगे। तेल लगाने से क्या होता है ना, नाश्ता चिपकता नहीं है और बहुत ही जल्दी डीमोल्ड हो जाता है। ये देखिए हमारा नाश्ता कितना स्पॉन्जी और कितना सॉफ्ट बना है और बहुत ही ज़्यादा जालीदार भी बना है। तो चलिए हम इसे छोटे-छोटे पीस में काट लेते हैं। नाश्ते के जो पीस है ना, आप अपने हिसाब से छोटे बड़े रख सकते हैं। मैं यहाँ पर नाश्ते को बड़े पीस में काट रही हूँ। ये नाश्ता बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाता है। पूरी तरह से हेल्थी नाश्ता है क्योंकि इसे हमने ओट्स से बनाया है। दोस्तों, weight loss के लिए ना ये बहुत ही बढ़िया breakfast है। इस नाश्ते को बनाने के लिए बहुत ही कम तेल और मसालों का इस्तेमाल किया है और साथ ही साथ सिंपल बेसिक मसालों का यूज़ करके नाश्ता तैयार किया है। और जो बचा हुआ बैटर था ना, इसे मैंने कटोरी के अंदर डाल के इस तरह से पका लिया है। तो चलिए इस नाश्ते को भी हम कटोरी में से निकाल लेते हैं। इस नाश्ते को आप किसी भी बड़ी प्लेट में या तो फिर कटोरियों में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए नाश्ता कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। तो चलिए हम इसे पीस में काट लेते हैं। इस नाश्ते को आप और टेस्टी बनाने के लिए अपने पसंद के कोई भी मसालों का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसे भी हम पीस में काट लेते हैं और ये देखिए दूसरा भी नाश्ता हम इस तरह से चाकू के हेल्प से काट लेंगे। बहुत ही सिंपल इजी रेसिपी है, तो एक बार आप इसे घर में ज़रूर बना के देखें। और ये देखिए मैंने सभी नाश्ता इस तरह से काट लिया है और चलिए अब हम इसे तड़का लगाते हैं। तड़का लगाने के लिए यहाँ मैंने पैन गैस के ऊपर रख दिया है और एक बड़ा चम्मच हम तेल डाल देंगे और तेल गर्म हो जाए तो इसमें हम डालेंगे राई। राई एक चम्मच डाल देंगे। जैसे ही राई तड़क जाए तो इसके बाद में हम डालेंगे सफ़ेद तिल एक चम्मच और थोड़े से कड़ी पत्ते डाल देंगे और कड़ी पत्तों को हम तेल में अच्छे से भून लेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं तड़का हमारा तैयार हो गया है। तो अब हम एक एक करके जो नाश्ता हमने काट के रखा था ना, इसे पैन के अंदर डाल देंगे। तो बस यहाँ नाश्ते को तड़के के साथ में अच्छे से मिला लेना है। लगभग दो से तीन मिनट तक हम नाश्ते को अच्छे से सेक लेंगे तड़के के अंदर। तो बस हमारा हेल्दी नाश्ता बनके तैयार हो गया है। सूजी और ओट्स से बना नाश्ता पूरी तरह से हेल्थी है। इस नाश्ते को आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं और सुबह के नाश्ते में भी आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। बस इस तरह से बीच-बीच में हम पलटते रहेंगे और हल्का सा सेक लेंगे नाश्ते को। सुपर टेस्टी सुपर हेल्थी नाश्ता बनके तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम गैस बंद कर देते हैं और गर्मा-गर्म इसे सर्व करते हैं।
पूरी तरह से हेल्दी नाश्ता है, इसे हमने सिर्फ एक चम्मच तेल में बनाया है और साथ ही कम मसालों का यूज़ किया है, जो नॉर्मल मसाले हमारे घर में हमेशा रहते ही है। तो दोस्तों, इस नाश्ते को घर में ज़रूर ट्राई करें। बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को ये नाश्ता ज़रूर पसंद आने वाला है, यानी आपकी पूरी फैमिली को ज़रूर पसंद आएगा। और आपको मेरा नाश्ता कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, अगली मुलाकात होगी नए मज़ेदार रेसिपी के साथ में।